आपकी ज़िंदगी में वो संघर्ष का यात्रा कैसा था?
नहीं, पहली बात तो मैं इसमें विश्वास नहीं करता कि संघर्ष से सक्सेस मिलती है, और जो स्ट्रगल है उसका आउटकम सक्सेस होता है।
Okay,
मैं ये कहता हूँ कि स्ट्रगल नेगेटिव वर्ड है अगर मुझसे पूछा जाए तो।
What will be the positive one?
Positive is belief.
Okay,
Belief कि आप ये कर सकते हैं, पहले वो सोच दैट वो जब आप में बिलीफ आएगा कि आप इसको अचीव कर सकते हैं, हाँ, तो आप में जब वो बिलीफ आया तो फिर आप उसकी जर्नी लेते हैं।
हम्म, जिद आना चाहिए।
कुछ लोग जर्नी को स्ट्रगल मानते हैं, तो जर्नी में अच्छी चीज़ें भी होती हैं, बुरी चीज़ें भी होती हैं, ऐसी भी होती हैं जिसको आप यादगार बनाते हैं और कुछ ऐसी होती हैं जिसको आप भूल जाने जाते हैं, right?
You are this much positive from day one,
Always, always. So for every success a belief, then have a plan your journey, and in that journey there would be parts जहाँ पे आपको थोड़ी ट्रेनिंग ज़्यादा ऐसा लग रहा होगा कि आपकी काबिलियत से ज़्यादा आपकी मेहनत लग रही है। लोग उसको स्ट्रगल कह देते हैं। लोग कहते हैं जब मैं मुंबई में आया तो मैं पंद्रह दिन तक खाने को नहीं मिला प्लेटफॉर्म पे। क्यों ऐसे करने की बात है? इतने अगर आपको बहुत सारी चीज़ें मिली, बहुत सारी जर्नी में बहुत सारे बहुत चीज़ें मिली होंगी आपको, बहुत कुछ मिला होगा, आप उसको सेलिब्रेट ही नहीं कर रहे हो ना, आप उसकी बातें कर रहे हो।
then let it go. Exactly.
जो अच्छा आपके साथ में हुआ आप उसकी, लेकिन आप वही बातें करोगे कि जो आपके पास में, हाउ इज़ दैट इंस्पिरेशनल? लोग कहते हैं कि नहीं वो इंस्पिरेशनल होता है। मैं कहा विश्वास जो है वो ऐसा नहीं है कि किसी के पास कुछ नहीं था सब कुछ हो गया तो उसी से विश्वास आता है। विश्वास में हर मोड़ पे हर रोज़ कुछ ना कुछ अच्छा मिलेगा आपको, उसको याद कीजिए और उसकी चर्चा कीजिए और उससे विश्वास बढ़ाइए। तो मैं इस, इस पूरे जो नोशन है उसको चेंज करना चाहता हूँ। My belief is that it can be changed.